नमस्कार, स्वागत है आपका News World India देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ शाहनवाज मिर्जा। रतन टाटा किसी पहचान के दरअसल मोहताज नहीं थे। दुनिया में बिजनेसमैन तो कई हैं, लेकिन रतन टाटा जैसा कोई भी नहीं। रतन टाटा की शख्सियत हर किसी को पसंद आती है और रतन टाटा ने TataGroup को आज उस अर्श पर पहुंचा दिया है जिसके आगे दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनियों ने अपने घुटने तक टेक दिए। टाटा समूह को बुलंदियों पर पहुंचाने वाले रतन टाटा से तो भारत का कोई भी व्यक्ति अनजान नहीं होगा। अब रतन टाटा दरअसल हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनकी प्रेम कहानी कैसी थी, कैसी थी उनकी LoveStory, इसको लेकर आपको बताएंगे कि आखिर एक इंटरव्यू में रतन टाटा ने क्या कुछ अपनी मोहब्बत और अपनी LoveStory के बारे में कहा था। दरअसल LoveStory जो पहले कभी सामने रतन टाटा की नहीं आई है और आपको ये बताएं कि एक इंटरव्यू में रतन टाटा ने अपनी इस प्रेम कहानी का जिक्र किया। बेहद कम जगह पर वो बोलते हुए नजर आए हैं, लेकिन जिसने भी सुना है वो हैरान रह गया। टाटा को उनके जीवन के अंदर चार बार दरअसल प्यार हुआ था, लेकिन वो कुंवारे ही रह गए। इसके बारे में आपको बताएंगे कि वो चार किस्से क्या हैं और किस तरह से रतन टाटा की जो मोहब्बत थी वो अधूरी रह गई। दरअसल प्यार के बीच भारत चीन वॉर तक रतन टाटा की जिंदगी में आ गया था। रतन टाटा दुनिया के सबसे महान कारोबारी में से एक हैं और उनकी प्रेम कहानी भी अधूरी रह गई। आपको कुछ अपनी जैसी भी लगेगी। दरअसल लाखों करोड़ों लोगों की प्रेरणा रहे रतन टाटा ने भी कभी अपने परिवार के लिए अपने प्यार को कुर्बान कर दिया था। और रतन टाटा ने अपनी जिंदगी पर बात करते हुए रतन टाटा ने एक बार इंटरव्यू में ये कहा था कि मुझे एक बार नहीं बल्कि चार बार सीरियस वाला प्यार हुआ था और एक बार तो बात शादी तक पहुंच गई थी, लेकिन उसी दौरान भारत चीन युद्ध यानी कि उन्नीस सौ बासठ में हो गया। और आप सोच रहे होंगे कि आखिर प्यार का और युद्ध का क्या कुछ लेना, तो आपको बताते हैं कि रतन टाटा ने इंटरव्यू में बताया था कि युद्ध की वजह से किस तरह से उनका प्यार जो है वो उनसे बिछड़ा और उनको वो प्यार नहीं मिला। कहानी दरअसल ये है कि अमेरिका में रतन टाटा काम किया करते थे और बेहद शिद्दत वाला उनको वहाँ पर प्यार हुआ था, लेकिन उस दौरान भारत में उनकी दादी की तबीयत ख़राब हो गई थी और उन्होंने मुझको बुला लिया था। उन्होंने ये जाहिर किया था कि रतन मेरे पास हो और मैं इस वजह से भारत वापस लौट आया। और उस समय ये तय हुआ था कि रतन टाटा की प्रेमिका भी भारत आएगी और तब दोनों शादी भी कर लेंगे। हालांकि इसी दौरान भारत और चीन विवाद शुरू हो गया, फिर क्या वो नहीं आई और कुछ वक्त के बाद उसकी शादी यूएसए में ही किसी के साथ हो गई। इसके अलावा उन्होंने ये बताया कि बड़ौदा मैनेजमेंट एसोसिएशन बीएम के एक प्रोग्राम में स्टूडेंट के साथ कई निजी एक्सपीरियंसों को साझा करते हुए उन्होंने कहा कि उन्हें जीवन में चार बार प्यार हुआ था, लेकिन वे कुंवारे ही रह गए। उन्होंने ये भी कहा कि हर बार किसी न किसी वजह से उनकी शादी नहीं हो पाई। रतन टाटा ने अपने जीवन के उस पहलू के बारे में बताया है, जहां पर वो बहुत कम बोलते हुए नजर आए। उन्होंने ये भी बताया कि कार्यक्रम के अंदर सिमी ग्रोवल से बात करते हुए ये कहा कि कभी-कभी जीवन में अकेलापन बहुत लगता है और लगता है कि किसी के साथ होते तो कैसा होता। आपको बताएं कि रतन टाटा नाम सिमी ग्रोवल के साथ भी जुड़ा है, लेकिन दोनों ने शादी नहीं कर पाए। इस इंटरव्यू में उन्होंने ये भी कहा कि आप नहीं जानते कि अकेला रहना कैसा होता है और रतन टाटा ने पहली बार अपनी ज़िंदगी से जुड़ी कुछ खास बातें शेयर की थी और अपनी LoveStory के बारे में भी खुलकर किस्से सुनाए थे। रतन टाटा ने ये कहा था कि आप नहीं जानते कि अकेला रहना कैसा होता है। जब तक आप अकेले समय बिताने के लिए मजबूर नहीं होते तब तक एहसास ही नहीं होता कि वास्तव में जब तक आप बूढ़े नहीं हो जाते तब तक किसी को भी बूढ़े होने का मन बिल्कुल नहीं करता। बहरहाल रतन टाटा अब हमारे बीच नहीं है, पर उनकी यादें और उनके किस्से हमेशा हमारे साथ रहेंगे। बहरहाल रतन टाटा अब हमारे बीच नहीं है, पर उनकी यादें और किस्से हमेशा हमारे साथ रहेंगे। और रतन टाटा वो शख्सियत थे जिनसे सीखने को आज भी बहुत कुछ बाकी है। फिलहाल के लिए इतना ही। छोटी बड़ी हर खबर आपको News World India पे मिलेगी। बने रहे News World India के साथ। नमस्कार।